हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का दोस्तों फिर से एक बार हमारे अपने यूट्यूब चैनल आज की दुनिया पर दोस्तों। और आज का वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है यार, बहुत ही एक्साइटिंग होने वाला है। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर ऐसा क्यों बोल रहे हो आप, ऐसा क्या एक्साइटिंग लेकर आए हो। तो भाई एक्साइटमेंट की बात करूं कि एक्साइटिंग कंटेंट में आपका है Idea of bharat में यूनिट थ्री का इंग्लिश मीडियम का वीडियो। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, इंग्लिश मीडियम का वीडियो। बहुत सारे लोग दोस्तों कंटिन्यूसली कमेंट कर रहे थे मेरे चैनल पर कि भैया Idea of bharat का इंग्लिश मीडियम में यूनिट थ्री का वीडियो कब आने वाला है। टेलीग्राम पे भी लोग पहुंच गए, वहाँ भी कमेंट कर रहे हैं। तो मुझे लगा यार कि इतने सारे कमेंट आ रहे हैं तो कुछ ना कुछ करना चाहिए और एक बढ़िया सा वीडियो लेकर आना चाहिए। तो दोस्तों वीडियो वैसे तो बहुत ज़्यादा शॉर्ट है, लेकिन आपके लिए जो भी समझाऊँगा बहुत ही अच्छे समझाऊँगा, बहुत ही ईमानदारी से समझाऊँगा। दोस्तों बात करते हैं हम लोग, आइए क्वेश्चन नंबर वन की यूनिट थ्री के Idea of bharat में इंग्लिश मीडियम में। तो दोस्तों देख सकते हैं आप स्क्रीन पर हम लोग पहुंच चुके हैं और यहाँ पर लिखा हुआ है explain the concept of religion and describe the importance of religion in Indian society. Concept of religion को बताना है आपके लिए पहली चीज़ इस क्वेश्चन में, और दूसरा आपके लिए बताना है importance of religion in Indian society. तो बात करते हैं हेडिंग की। दोस्तों तरीका क्या है लिखने का, मैं आपको हर वीडियो में जैसा कि बोलता रहता हूँ, आपको आपके आंसर राइटिंग में हेडिंग्स बनाना है, सेंटर हेडिंग बिल्कुल बीचों बीच में लाइन में, और फिर आपके लिए आंसर लिखना है पैराग्राफ वाइज। कई सारे लोग ऐसी गलती कर देते हैं दोस्तों को पूरा का पूरा आंसर एक ही पैराग्राफ में छाप दिया। अरे भाई ऐसा नहीं करना है, पैराग्राफ को ब्रेक करके लिखो ना भाई। क्या तुम एक बार में सुबह से लेकर शाम तक का खाना खा जाते हो? ऐसा तो नहीं करते हो ना। तो वैसे ही भाई आपके लिए यहाँ भी नहीं करना है, थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाओ और आराम से चीज़ों को लिखो, फिर देखते हैं कैसे नंबर नहीं मिलते, सबको नंबर मिलेंगे, बराबर मिलेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हेडिंग मैंने आपके लिए बता दी। बात करते हैं हम लोग आंसर की। तो क्या बता रहे हैं, religion has special place in the Hindu social structure. धर्म की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेस है हिंदू सोशल स्ट्रक्चर में। In the Hindu society religion has now been considered as integral part of life. क्या बता रहे हैं दोस्तों आपके लिए कि हिंदू सोसाइटी में रिलीजन एक इंटीग्रल पार्ट है हर एक व्यक्ति के जीवन का, हर एक व्यक्ति की लाइफ का। In the Hindu society every action has been tested on the basis of religion. आप समझ सकते हैं हिंदू धर्म में कोई भी एक्शन होता है, हम कोई भी काम करते हैं, ये हम धर्म के आधार पर करते हैं दोस्तों। तो ये बहुत ही खूबसूरत बात है हिंदू सोसाइटी में हिंदू धर्म से संबंधित। आइए दोस्तों बात करते हैं हम लोग बहुत जल्दी से सेकंड पैराग्राफ की। क्या लिखा हुआ है, फ्रॉम this, इन चीज़ों को समझते हुए पढ़ते हुए हम ये कह सकते हैं कि हर एक एक्शन, कोई भी मनुष्य जो एक्शन करता है वो धर्म से संबंधित होता है। ऐसे ही हिंदू सोसाइटी में रिलीजन को एक इम्पोर्टेंस दी हुई है, एक पैरामाउंट इम्पोर्टेंस के तौर पे माना गया है।
हिंदू सोसाइटी में दोस्तों हर व्यक्ति को कुछ रूल्स फॉलो करना पड़ते हैं, कुछ इंस्ट्रक्शंस फॉलो करना पड़ते हैं और कुछ ऑर्डर्स को भी मानना पड़ता है। अब दोस्तों आप कहोगे कि क्या ये जॉब है, क्या ऐसा कुछ करना पड़ता है? नहीं भाई, रूल्स इंस्ट्रक्शन ऑर्डर्स का यूज़ केवल जॉब्स में नहीं होता है भाई। आप हिंदू धर्म से संबंधित हो, आप किसी भी धर्म से संबंधित हो, हर धर्म के कुछ रूल्स होते हैं। फॉर एग्जाम्पल हिंदू धर्म में जब एक बच्चे का जन्म होता है तो दोस्तों उसका पहला संस्कार शुरू होता है उपनयन संस्कार, यानी कि जिसको हम मुंडन संस्कार भी बोलते हैं, और फाइनली मृत्यु तक सोलह संस्कार उसके जीवन में हो जाते हैं। तो दोस्तों ये क्या है? यही तो रूल्स हैं भाई, यही तो रूल्स हैं। तो दोस्तों इस तरह की चीज़ें जो हैं आप देख सकते हो। आगे बताया हुआ है आपके religion is considered to be one of the best friends of a person. वाह भाई वाह, मौज कर दी, मतलब बेस्ट फ्रेंड तक है दोस्तों रिलीजन आपका। इसलिए कहा जाता है कि जैसे आपका बेस्ट फ्रेंड आपकी मदद करता है, जैसे आपका बेस्ट फ्रेंड आपकी गाड़ी का पेट्रोल ख़त्म होने के टाइम पर तुरंत आपके लिए आ जाता है, एक बार में एक फ़ोन करने पर, एक मैसेज करने पर, एक वीडियो कॉल करने पर, वैसे ही दोस्तों रिलीजन भी आपकी हमेशा मदद करता है। इसलिए हमारी संस्कृत भाषा में, हमारी देव भाषा में, हमारे ऋषियों की भाषा में कहा गया है, धर्मो रक्षति रक्षिता, तुम धर्म की रक्षा करो, धर्म तुम्हारी रक्षा करेगा। The role of religion is important in maintaining the existence of Hindu society. Religion का जो रोल है दोस्तों बहुत ही इम्पॉर्टेंट है हिंदू सोसाइटी के एग्जिस्टेंस को मेंटेन करने के लिए। बात करते हैं दोस्तों, Hindu religion is related to all aspects of life. जो हिंदू धर्म है ये जीवन के हर एस्पेक्ट के लिए इम्पॉर्टेंट है। Each and every person is so much aware about religion. हर व्यक्ति को अपने धर्म के बारे में अवेयर होना चाहिए। इसलिए दोस्तों मैं आपसे ये रिकमेंड करूंगा कि आप किसी भी धर्म से हो, अपने धर्म के बारे में जानो, समझो। हिंदुओं को भी अपने धर्म के बारे में समझना चाहिए, जानना चाहिए, तभी दोस्तों हमारे धर्म का अस्तित्व रह सकता है। बात करते हैं दोस्तों हम लोग हमारे नेक्स्ट पैराग्राफ की। लिखा हुआ है यहाँ पर the meaning of religion is to bear. क्या मतलब होता है रिलीजन का? रिलीजन का मतलब होता है इज़ टू बियर, यानी कि धारण करना। हर एक हर एक चीज़ जिसको आप धारण करते हो वही धर्म कहलाती है। अब इसका मतलब ये नहीं है दोस्तों कि आप हर चीज़ को धारण कर रहे हो मतलब रिलीजन कहलाएगी, ऐसा मैंने बताया हुआ है। हर एक चीज़ से मतलब हर धर्म की दोस्तों कुछ एथिक्स होती हैं, कुछ मोरल वैल्यूज़ होती हैं। उन मोरल वैल्यूज़ को, उन एथिक्स को जब आप धारण करने लगोगे, मतलब फॉलो करने लगोगे, तभी दोस्तों वह धर्म कहलाएगा। आगे बता रहा है आपके लिए एक और संस्कृत में यहाँ पर स्टेटमेंट दिया हुआ है कि the belief of religion in the Hindu society is as follows.
धारणात् धर्माहु, that is something can be called religion only because of wearing it. हर एक चीज़ को आप धर्म तब बोल सकते हो जब आप उसको धारण करें। जैसे फॉर एग्जांपल कि भाई किसी को धोखा ना देना, सच बोलना, आप, आप धारण कर रहे हो, उस बात को आप फॉलो कर रहे हो, मतलब ये आपका धर्म है। तो दोस्तों ऐसे ही राजा का धर्म कुछ और है, प्रजा का धर्म कुछ और है, स्टूडेंट का धर्म कुछ और है, ठीक है, फादर का धर्म कुछ और है, मदर का धर्म कुछ और है। तो दोस्तों इस तरह से फाइनली जो है चीज़ें होती हैं। तो रिलीजन को एक्सप्लेन करते हुए एक राइटर हैं जिनका नाम है बोसांके, वो कहते हैं हमको जहाँ पर भी रिलीजियस डिवोशन दिखता है, स्ट्रेंथ दिखती है दोस्तों, वहीं पर धर्म है। और धर्म में ये सारी चीज़ें यानी कि डिवोशन होना, धर्म में स्ट्रेंथ होना, धर्म के लिए जुड़ाव होना, अटैचमेंट होना ही धर्म की प्राइमरी स्टेज मानी जाती है। तो दोस्तों I hope ये दो पैराग्राफ आपको बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो गए होंगे, एकदम शक्कर के दानों की तरह आपको समझ में आ गए होंगे। अब बात करते हैं दोस्तों हम लोग हमारे सेकंड पैराग्राफ की। सेकंड पैराग्राफ में हम शुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहले सेकंड हेडिंग। क्या दी हुई आपको हेडिंग? कैरेक्टरिस्टिक्स और कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ रिलीजन। अब थोड़ा सा मैं भी यहाँ पर कंफ्यूज हो गया यार, ऐसा लग रहा है मुझे कि यहाँ पर आपके लिए एक कैरेक्टरिस्टिक्स हटा देना चाहिए मुझे, क्योंकि ज़्यादा स्टिक्स अच्छी नहीं है, एक ही स्टिक बहुत है। तो कैरेक्टरिस्टिक्स का मतलब होता है विशेषताएं। तो क्या-क्या विशेषताएं होती हैं दोस्तों एक रिलीजन में? तो दोस्तों लिखा हुआ है, पहली विशेषता है बिलीफ इन स्पिरिचुअल पावर। आपको बिलीव करना पड़ेगा स्पिरिचुअल पावर पे, ये धर्म की सबसे पहली विशेषता या कंडीशन है। दूसरा रिचुअल, आपको रिचुअल्स को मानना पड़ेगा दोस्तों। फॉर एग्जाम्पल हर धर्म के अपने रिचुअल्स होते हैं और उसको मानने के लिए हम शुरू से ही बाध्यकारी होते हैं, हम अपने धर्म की चीज़ों को फॉलो करते हैं बचपन से। This is called rituals. Third है दोस्तों मेंटल अटैचमेंट। आपको मेंटल अटैचमेंट रहना पड़ेगा तभी धर्म का तीसरा कंडीशन फॉलो हो पाएगा। अब मेंटल अटैचमेंट का मतलब क्या? तो दोस्तों आपने देखा होगा कि बहुत सारे जो हम बोल सकते हैं कि अच्छे लोग जो हैं, जो ज्ञानी लोग हैं, जो साधु किस्म के लोग हैं, जो समझदार लोग हैं, जो धर्म के बारे में जानने वाले लोग हैं, वो बोलते हैं भगवान को अगर तुम नहीं जा, जा सकते, भगवान के पास अगर तुम नहीं जा सकते, अगर भगवान को तुम, अ, बोल सकते हैं कि पूजन प्रार्थना नहीं कर सकते, तो तुम कुछ मत करो, तुम बस भगवान का ध्यान करो, फ्री टाइम में भगवान का नाम जपो, उतने में भी भगवान आपके साथ रहेगा। तो this is called mental attachment. हमारा फोर्थ पॉइंट है दोस्तों सेंस ऑफ प्योरिटी। प्योरिटी होना चाहिए, पवित्रता होना चाहिए। दोस्तों पवित्रता का मतलब ये नहीं है भाई कि बस सुबह नहा लिए, तैयार हो गए, अच्छा डीओ वगैरह लगा लिया बॉडी में और बस फ्री हो गए। प्योरिटी का मतलब ये है भाई कि आप मन से कितने साफ़ हो, किसी के प्रति आपके मन में कोई ईगो, कोई हेट्रेड तो नहीं है। This is called sense of purity. Fifth point दोस्तों, रिलीजियस ऑब्जेक्ट। हर धर्म का एक रिलीजियस ऑब्जेक्ट होता है। ऑब्जेक्ट से यहाँ पर ऑब्जेक्टिव भी आप बोल सकते हो। हर धर्म का एक उद्देश्य होता है, तो उस धर्म को फॉलो, उस उद्देश्य को फॉलो कीजिए। तो दोस्तों इस तरह से ये आपके लिए पाँच छः पॉइंट यहाँ पर दिए हुए हैं। दोस्तों इसके बाद हम बात करते हैं इन्हीं पॉइंट्स में से दो पॉइंट्स की। इसके बाद के जो पॉइंट्स है वो नेक्स्ट वीडियो में लेकर आऊँगा। तो ऐसे लोग जो इस वीडियो को यहाँ तक देख चुके हैं वो उन लोगों से मेरा निवेदन है, रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरह की आगे की वीडियोस आपके लिए मिलती रहेंगी, आपको कंटेंट मिलता रहेगा। और Idea of bharat की आपके लिए और भी वीडियोस अगर चाहिए तो आप लिस्ट में जा सकते हैं, देख सकते हैं। पीडीएफ के लिए कुछ मत कीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए इस वीडियो के, आपको टेलीग्राम ग्रुप का, Telegram Channel का लिंक मिल जाएगा। दोनों में से आप कुछ भी ज्वाइन कर लीजिए। मैं रेगुलर अपडेट्स देता रहता हूँ मेरे वीडियो के बारे में, कुछ इंपॉर्टेंट क्विज वगैरह, कुछ पोस्ट मैं आपके लिए बताता रहता हूँ। इस तरह से आपके लिए कुल मिलाकर पूरे बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी यहाँ पर। तो दोस्तों इन्हीं सभी बातों के साथ कंटिन्यू करते हैं हमारे वीडियो को। लिखा हुआ है यहाँ पर पहला point, belief in spiritual power. क्या बता रहे हैं? Religion is related to belief in spiritual and super human powers. Religion क्या है? एक बिलीफ, एक विश्वास है। किसके प्रति? स्पिरिचुअल पावर के प्रति, सुपर ह्यूमन पावर्स के प्रति। मतलब आप रिलीजन बोलते हो कि हम धार्मिक हैं, हम धर्म से संबंधित हैं, और आप गॉड में बिलीव नहीं करते, आप स्पिरिचुअल पावर्स को नहीं मानते, तो यार काहे का रिलीजन फॉलो कर रहे हो? तो in its absence religion can not be imagined. तो भाई अगर आपका विश्वास ही नहीं है गॉड पर, तो आप समझ लो कि आप रिलीजन को समझ ही नहीं सकते। This is the basic foundation of religion, जिसमें एक पर्सन धर्म से जुड़ता है। सेकंड है दोस्तों हमारा, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हर धर्म में कुछ रिचुअल्स होते हैं। तो expression of relationship with religion, यानी कि एक्सप्रेशन देना रिलीजन में, वर्शिप में, रिसाइटेशन ऑफ प्रेयर्स में, वही कहलाता है का रिचुअल्स। तो दोस्तों रिचुअल्स जो होते हैं वो अलग-अलग होते हैं। बहुत सारे बिलीफ्स में, बहुत सारे मैथोलॉजिकल स्टोरीज़ में अलग-अलग धर्म की रिचुअल्स बताए हुए हैं। जैसे जैन धर्म के रिचुअल्स अलग हैं, बौद्ध धर्म के रिचुअल्स अलग हैं, हिंदू धर्म के रिचुअल्स अलग हैं, इस्लाम में रिचुअल्स अलग हैं, सिख में रिचुअल्स अलग हैं। तो दोस्तों हर धर्म के रिचुअल्स हैं और इनको फॉलो करना ही क्या कहलाता है, रिलीजन से कनेक्ट होना कहलाता है। तो दोस्तों I hope इस शॉर्ट से वीडियो में, इस छोटे से वीडियो में आपको बहुत कुछ क्लैरिटी हो गई होगी इस क्वेश्चन नंबर वन के बारे में कि क्या है कंसेप्ट ऑफ रिलीजन और क्या है रिलीजन के कैरेक्टरिस्टिक्स। तो नेक्स्ट वीडियो लाएंगे उसमें हम आपके साथ कुछ और डिस्कशन करेंगे इसी क्वेश्चन के बारे में, और बहुत जल्द आपके दोस्तों क्वेश्चन नंबर टू भी मिलने वाला है यूनिट थ्री का इंग्लिश मीडियम वालों के लिए। तो इन्हीं सभी बातों के साथ एंड करता हूँ आज की इस वीडियो को, और मिलता हूँ आप लोगों से बहुत जल्द इसी चैनल पर, आपके अपने यूट्यूब चैनल पर, आर्ट्स की दुनिया पर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।